भागलपुर की एक महिला ने अपने घर में ताड़ी रखी थी और उसके बाद अब आगे की खबर सुनिए कि ये स्पेशल जो उत्पाद विभाग की कोर्ट है उसकी तरफ से पांच साल जेल की सजा सुनाई गई है। और सिर्फ पांच साल जेल नहीं बल्कि पांच साल जेल के बाद एक लाख रुपए का जुर्माना, और अगर एक लाख रुपया वो जुर्माना का जमा नहीं कर पाएगी, उसकी आर्थिक स्थिति ठीक नहीं होगी, तब जो कोर्ट होगा उसको कुछ महीने और अधिक जेल में रखेगा। अब खबर सुनकर आपका दिमाग सन्न हो गया होगा कि भाई ताड़ी घर में रखना इतना बड़ा जुर्म हो गया कि अपनी जिंदगी का बहुमूल्य पांच साल कोई व्यक्ति जेल में बिताएगा। और बाकायदा उत्पाद विभाग की जो विशेष तौर पर कोर्ट नीतीश कुमार ने बनाया है कि वो कोर्ट फास्ट ट्रैक ट्रायल पर चलती है, वो जल्दी जल्दी ट्रायल करके किसी को सजा सुनाती है, उस कोर्ट ने भागलपुर की महिला को पांच साल कारावास की सजा दी है। यह अपने आप में बड़ी खबर है। बड़ी खबर इसलिए है क्योंकि ताड़ी रखने के मामले में पांच साल की जेल बहुत बड़ी बात है। सिर्फ यहां पर बिहार में इसकी बात नहीं हो रही बल्कि राष्ट्रीय स्तर पर इसकी चर्चा चल रही है कि बिहार में एक महिला ने अपने घर में ताड़ी रख लिया था, उत्पाद विभाग की टीम ने उसको पकड़ लिया था और उसके बाद से वहां पर जज साहब ने पांच साल तक उस महिला को जेल में रखने का सजा दे डाला और इसके बाद एक लाख रुपए का जुर्माना भी वसूलने का ऐलान कर दिया। आगे हम इसी के बारे में आपको बताएंगे। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। यह वीडियो विद्या विहार रेसिडेंशियल स्कूल के द्वारा प्रायोजित है जो परौरा पूर्णिया बिहार में स्थित है। यह एक सीबीएसई एफिलिएटेड कोएड स्कूल है जो 26 सालों से कई होनहार बच्चों का मार्गदर्शक बना है। 2023 बैच की एडमिशन प्रक्रिया शुरू हो गई है। एडमिशन फॉर्म भरने की आखिरी तारीख 15 जनवरी 2023 है। ऑफलाइन टेस्ट 22 जनवरी 2023 को निर्धारित हुआ है। कक्षा चार से आठ और कक्षा ग्यारह के छात्रों का दाखिला आप करा सकते हैं। साथ ही साथ छह से आठ और कक्षा ग्यारह की छात्राओं का दाखिला करवा सकते हैं। तो अन्य जानकारी के लिए आपको स्क्रीन पर नंबर दिख रहा होगा, उस पर संपर्क कीजिए, वहां पर आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। अब हम लोग वापस आते हैं अपने खबर पर। भागलपुर की खबर अपने आप में एक बड़ी खबर है। बड़ी खबर इस लिहाज से कि ताड़ी रखने के आरोप में किसी महिला को पांच साल जेल की सजा हो गई। कई लोग पांच साल सुनकर ही चौंक जा रहे होंगे, उनको अंदाजा नहीं लग पा रहा होगा कि जिंदगी का बहुमूल्य पांच साल क्या होता है। वो महिला आर्थिक तौर पर कमजोर है और सबको ही जानता है कि पासी समाज और महादलित समाज के कई लोग अब भी आज के समय में भी ताड़ीबंदी होने के बावजूद मजबूरन इस धंधे को कर रहे हैं, क्योंकि उनका ट्रेडिशनल तौर पर यह व्यापार रहा है। उनको अब नहीं पता कि इससे बाहर कैसे निकलना है, उनके सामने कोई रास्ता नहीं है। ऐसे ही भागलपुर की एक महिला ताड़ी का व्यापार करती थी, पुलिस वालों को इसके बारे में पता चली, उत्पाद विभाग की टीम के पास सूचना पहुंची।
12 अप्रैल को उसके घर पर छापेमारी हुई। उस महिला को रंगे हाथों टीम ने पकड़ लिया। जो टीम वहां पर छापेमारी करने गई थी उसको 42 लीटर ताड़ी मिली। वो ताड़ी जो नशीली हो चुकी थी, मतलब कि नशीली ताड़ी के कारोबार आरोप लगा कि महिला करती थी, महिला ताड़ी बेचती थी और इसी आरोप में महिला को गिरफ्तार किया गया। अब इसके बाद से पुलिस ने जब गिरफ्तार कर लिया तब मामला कोर्ट में पहुंचा। वहां पर जब कोर्ट में पहुंचा तब जज जो थे शरद चंद्र श्रीवास्तव, उन्होंने इस मामले पर सुनवाई की। सुनवाई करते करते जज साहब ने सजा सुनाई कि इस महिला को पांच साल के लिए जेल भेजिए, पांच साल तक यह महिला जेल में रहेगी और उसके बाद से जेल से तब छूटेगी जब एक लाख रुपए का जुर्माना वो सरकार के खाते में डाल देगी, सरकार को देगी। और इसके बाद से इसकी चर्चा चल पड़ी कि ताड़ी घर में रखने के कारण एक महिला को पांच साल की जेल हो गई। अगर आप भी एक आध पैक लेने वाले हैं कि बिहार में छुपकर आप एक पैक दो पैक शराब पी लेते हैं या एक आध जगह कहीं ताड़ी बेचते हैं या छुप कर पी लेते हैं, तो एकदम सतर्क हो जाइए, क्योंकि कब कौन पांच साल के लिए भीतर हो जाए इसका कोई अंदाजा नहीं है। कब किसकी जिंदगी का पांच साल जेल में बीत जाए, जज साहब वहां पर केस चलेगा तब आदेश कर दें, इसका कोई अंदाजा नहीं है। और केवल ताड़ी रखने के आरोप में महिला को पांच साल की जेल हुई, एक लाख का जुर्माना लगा और इसीलिए इस पर विशेष तौर पर चर्चा हो रही है। फिलहाल ताड़ीबंदी को लेकर पासी समुदाय एकदम मुखर है। पासी समुदाय कह रहा है कि आर या पार, वो कह रहा है कि नीतीश कुमार को हैसियत बता देंगे, तेजस्वी यादव नीतीश कुमार का साथ दे रहे हैं तो उनको भी हैसियत बताएंगे। और पासी समाज का सीधे तौर पर कहना है कि हमारे महिलाओं को जानबूझकर परेशान किया जाता है, हमको ताड़ी नहीं बेचने दिया जाता है, तो हम क्या करेंगे, सरकार आकर हमको बता दे। और अब भागलपुर से जो खबर आई है वो निश्चित तौर पर बड़ी खबर है कि ताड़ी रखने के आरोप में पांच साल की जेल। बाकी केवल ताड़ी रखने के आरोप में पांच साल की जेल के बारे में आपकी क्या प्रतिक्रिया है, कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। और जज साहब ने यह भी कहा है कि अगर महिला एक लाख का जुर्माना नहीं दे पाती है तब उसको तीन महीना अतिरिक्त जेल में काटना पड़ेगा। मतलब कि अगर वो एक लाख देगी तब पांच साल जेल में रहने के बाद छूटेगी, अगर एक लाख रुपया नहीं देगी तब पांच साल तीन महीना जेल में गुजारना पड़ेगा। बाकी वीडियो को अब हम यहीं पर समाप्त करते हैं। वीडियो को शेयर कीजिएगा। कैमरे से विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।